साथियों नमस्कार। आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि हम बच्चा देने के बाद, यानी हमारी गाय भैंस जब बच्चा दे देती है उसके बाद हम उसकी गादी को कैसे बढ़ा सकते हैं, कैसे बड़ा कर सकते हैं ताकि उससे अच्छा दूध प्राप्त कर सकें। पिछले वीडियो में हमने आपको जानकारी दी थी कि गाभिन गाय भैंस की गादी को कैसे बढ़ाया जाता है। आज के इस वीडियो में ब्याने के बाद, यानी बच्चा देने के बाद गादी को कैसे बढ़ाए, पूरी की पूरी जानकारी लेकर प्रस्तुत हुआ हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप हमारे इस चैनल को इतना लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आइए वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, बच्चा देने के बाद हमें अगर हमारे गाय भैंस की गादी को बढ़ाना है, और सभी का सपना रहता है अच्छा दूध हो मेरी गाय भैंस के, और अच्छा दूध कब होगा? जब उसका अडर अच्छा होगा। तो उसके लिए हमें करना क्या है, देखिए लिक्विड कैल्शियम कई प्रकार के मार्केट में मिलते हैं, आप ले आए, हंड्रेड एम एल पर डे अपने इस पशु को दें जिसकी आपको गादी बढ़ानी है। इसके साथ साथ मल्टीविटामिन भी देना है, यानी ये दोनों चीजें तो बहुत ज्यादा जरूरी है। हर कंपनी की अलग अलग मात्राएं होती है, उसके हिसाब से दें। फिर भी कई भाई लोग ये देते हैं, उसके बावजूद अडर गादी इतनी अच्छी नहीं होती। उसके लिए मैं आपको ये शानदार नुस्खा बताने जा रहा हूं। उस नुस्खे में हमें दो चीजें लेनी है। पहली चीज है पीपली पाउडर। पीपली जो आप देख रहे हैं चित्र में ऐसी होती है और नज़दीकी किराना स्टोर पे आपको आराम से मिल जाएगी। आपकी सिटी में ही जो बड़ा किराना स्टोर है उस पे मिल जाएगी, कोई तकलीफ नहीं है, जहां पर हमें मसाले मिलते हैं। तो पीपली आप 300 ग्राम ले आए, ज्यादा की जरूरत नहीं है। 300 ग्राम हमें 10 दिन तक देनी है, यानी पर डे 30 ग्राम देनी है। देनी कैसे है, इसको हम अच्छी तरीके से कूट लेंगे, पीस लेंगे, पाउडर बना लेंगे। ब्राउनिश कलर का इसका पाउडर बन जाएगा। इस पाउडर को हमें 15 ग्राम सुबह और 15 ग्राम शाम को देना है, लेकिन अकेले नहीं देना है, इसे हमें नारियल के तेल के साथ देना है। नारियल का तेल अगर सीधा जो नारियल से निकलता है वो अगर आप यूज करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। अगर नारियल का तेल सीधा नहीं मिल रहा है तो आप नारियल ही ले आए, घट जिसे बोलते हैं हम, नारियल का सूखा रूप, घट लेके आ जाएं। 200 ग्राम पर डे घट दें, 100 ग्राम सुबह जो पीपली पाउडर लिया था 30 ग्राम उसके साथ, और सॉरी 15 ग्राम सुबह लेना है और 15 ग्राम ही शाम को लेना है। तो 100 ग्राम सुबह और 100 ग्राम शाम को। अगर एक समय दे रहे हैं तो 30 ग्राम पीपली पाउडर और 200 ग्राम ये जो नारियल है, घट है, जिसका हम बूरा करके, यानी अच्छी तरीके से किशनी में कस करके बूरा करके, और वो बूरा हम दे सकते हैं, किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं है। अगर आपको नारियल तेल शुद्ध मिल रहा है तो नारियल तेल ले लें। तेल अगर ले रहे हैं तो 50-50 एम एल सुबह शाम, पर डे 100 एम एल लेना है। ये जो खुराक है हमें लगातार 10 दिन तक देनी है। किसी भी प्रकार की कोई साइड इफेक्ट नहीं है इसका, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, आप आराम से यूज कर सकते हैं। 10 दिन यूज करोगे जितने में अडर गादी जो है वो शानदार हो जाएगी।